Hey guys what is up, क्या हाल चाल है आप लोगों के। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक और न्यू ट्रू वायरलेस earphones के बारे में, जो कि है noise की तरफ से noise buds V S two zero two. इससे पहले noise buds one zero one, one zero two, two zero one, इनका मैं सबका अपने चैनल पर रिव्यू कर चुका हूँ। लेकिन अब यहाँ पर noise ने एक और ट्रू वायरलेस ईयरफोन लॉन्च किए हैं वी एस सीरीज़ में टू ज़ीरो टू। और जितने भी वी एस सीरीज़ में ट्रू वायरलेस earphones आते हैं मोस्टली यहाँ पर बजट प्राइस में आते हैं। तो ये जो ट्रू वायरलेस earphones है इनका प्राइस है बारह सौ रुपये। तो कैसे हैं इस प्राइस में, ये आज की वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि इनको मैं पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ तो काफ़ी हद तक आइडिया हो गया। और कुछ इस तरह से ये दिखते हैं वाइट कलर में, क्योंकि इसके अलावा यहाँ पर कुछ और कलर्स में भी आता है। तो यहाँ पर ये मिंट ग्रीन कलर है, उसके अलावा यहाँ पर एक और कलर है चारकोल ब्लैक, और इसके बाद एक और कलर है जो कि है मिड नाइट ब्लू। तो इनकी मैं unboxing करूँगा इस वीडियो में जल्दी से, और उसके बाद बात करेंगे कि इनकी साउंड क्वालिटी, फीचर्स वगैरह वो कैसे हैं। और एक और चीज़, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो स्टार्ट करते हैं इसकी unboxing से। तो व्हाइट कलर जैसे मैंने बताया था, इसको मैं ऑलरेडी अनबॉक्स करके यूज़ कर रहा हूँ, तो इसको एक बार साइड में रखते हैं। उसके अलावा यहाँ पर है चारकोल ब्लैक, लेकिन मुझे यहाँ पर ये मिंट ग्रीन कलर थोड़ा ज़्यादा पसंद आ रहा है, तो इसी को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बॉक्स है जैसा आप देख सकते हो, ये कुछ इस तरह से ऊपर दिख जाएंगे earbuds, और उसके अलावा यहाँ पर लिखा है डिज़ाइन इन इंडिया, तो अच्छी बात है। पीछे की तरफ इस ट्रू वायरलेस earphones की कुछ स्पेसिफिकेशन है, तो इसमें आपको थर्टीन एम एम का ड्राइवर मिलता है। उसके अलावा Bluetooth 5.3 है, और Bluetooth 5.3 मैंने किसी भी ट्रू वायरलेस earphones में पहली बार देखे हैं, तो अच्छी बात है यहाँ पर Bluetooth 5.3 है। तो इसका मतलब है कि थोड़े बैटरी एफिशिएंट रहेगा, कनेक्टिविटी भी थोड़ी बेटर रहेगी, लो लेटेंसी भी यहाँ पर आपको बोलते हैं कि यहाँ पर है, लेकिन उसको चेक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको Hyper Sync भी मिलता है, साथ में इंस्टा चार्ज का भी सपोर्ट है। तो ये तो इसका बॉक्स है, तो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। और बॉक्स ओपन करते ही यहाँ पर एक और छोटा बॉक्स है, और इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंटेशन है, इसमें ऊपर की तरफ आपको एक स्टिकर मिलते हैं, साथ में एक welcome note है, और इसी के पीछे इसका वारंटी इन्फॉर्मेशन रहती है, और साथ में यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है तो कैसे इसको पेयर करना है, और साथ में यहाँ पर एक यूज़र मैनुअल भी दी हुई है। तो जितनी भी इन्फॉर्मेशन है कि आप यहाँ पढ़ सकते हो। उसके बाद earbuds हैं, कुछ इस तरह से पैकेजिंग में आते हैं, और इसको मैं इसके बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ। और जैसे मैंने बताया था मिंट ग्रीन कलर है ये, तो यहाँ पर इसके ऊपर एक रैपर है तो इसे हटा देते हैं, और ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। इसको हम आगे देखेंगे। उसके अलावा जो बॉक्स के कंटेंट है उसे चेक कर लेते हैं। तो बॉक्स में एक और छोटा सा यहाँ पर बॉक्स है, इसमें यहाँ पर इसकी जो चार्जिंग केबल रहती है, तो इसमें आपको U S B A to U S B C वाली एक चार्जिंग केबल देखने को मिलेगी। तो ये तो थे बॉक्स के कंटेंट, लेकिन जैसे मैंने बताया था ये मेरे पास कुछ और कलर्स में भी है, तो इनको भी अनबॉक्स कर लेते हैं। और ऑब्वियसली बॉक्स के कंटेंट सिमिलर रहने वाले हैं, तो जल्दी से इनको अनबॉक्स कर लेते हैं। और जब तक मैं इनको अनबॉक्स कर रहा हूँ, एक और चीज़ आपको बता देता हूँ कि मैंने अपना एक VLOG चैनल स्टार्ट किया है, तो जो लोग व्लॉग देखने में इंटरेस्टेड हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। पहला व्लॉग मैंने ऑलरेडी डाला है, जाकर चेकआउट करो कैसा है, और नीचे कमेंट कर देना, सब्सक्राइब कर देना अगर आपको पसंद आए तो। तो ब्लू वाले भी हमने यहाँ पर अनबॉक्स कर लिए हैं, और ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। उसके अलावा जल्दी से ब्लैक वाले भी अनबॉक्स कर लेता हूँ। और जैसा मैं बोल रहा था, जो लोग व्लॉग में इंटरेस्टेड हैं देखने में, तो जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हो, कोई सजेशन हो वो भी दे सकते हो। और ब्लैक वाले ये भी अनबॉक्स हो गए हैं, तो ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। तो ये रहे हमारे सारे colours Noise Buds VS202 के। तो सबसे पहले यहाँ पर जो वाइट कलर है वो ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। और उसके अलावा यहाँ पर जैसा मैंने बताया था मिंट ग्रीन कलर है जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो इसकी जो लुक है वो कुछ इस तरह से है। और उसके बाद है यहाँ पर ये मिड नाइट ब्लू, और ब्लू कलर में भी काफ़ी सही लग रहे हैं वैसे तो। और लास्ट में है यहाँ पर ये चारकोल ब्लैक कलर। तो ब्लैक और जो वाइट कलर है काफ़ी कॉमन से कलर रहते हैं, तो काफ़ी सिंपल से दिखने वाले ये वाले कलर हैं। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर ये जो दो और कलर्स हैं जो कि है मिडनाइट ब्लू और क्या था इसका नाम, मिंट ग्रीन, और ये दोनों कुछ इस तरह से दिखते हैं। और मुझे पर्सनली इनमें से मिंट ग्रीन काफ़ी पसंद आ रहा है। आपको कौन सा पसंद आ रहा है इनमें से कलर, वो आप मुझे कमेंट करके बताओ। लेकिन अगर मैं इनके डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो डिज़ाइन यार काफ़ी अच्छा खासा है। जिस प्राइस पे आ रहे हैं ग्यारह बारह सौ रुपये में, तो उसके हिसाब से यहाँ पर जो डिज़ाइन और इवन बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लगी है। काफ़ी स्लिम सा प्रोफाइल है जैसा आप देख सकते हो, लेकिन जो फ्रंट और बैक में यहाँ पर जो टेक्सचर है जो वो यहाँ पर मैट है, लेकिन साइडों में यहाँ पर आपको ग्लॉसी टेक्सचर देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी सही है। जब भी आप इसको टेबल वगैरह पर रखते हो तो स्क्रैच वगैरह नहीं लगेंगे, क्योंकि ग्लॉसी में स्क्रैच आराम से लग जाते हैं। आपको अगर मैं ब्लैक में दिखाऊं तो थोड़ा सा और आइडिया हो जाएगा। तो ये ग्लॉसी है, लेकिन जो फ्रंट में है यहाँ पर ये मैट है। तो दिखने वाइज तो यहाँ पर ये जो earbuds हैं या फिर केस जो है वो काफ़ी बढ़िया है। और इवन बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी सही लग रही है। वैसे प्लास्टिक ही है, लेकिन फिर भी जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है प्राइस के हिसाब से। और उसके अलावा अगर मैं इसके ओवरव्यू की बात करूं तो फ्रंट में जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर noise की ब्रांडिंग है, नीचे की तरफ आपको एलईडी लाइट मिलती है, तो ये बैटरी इंडिकेटर है। और उसके अलावा पीछे की तरफ भी noise की ब्रांडिंग है, नीचे की तरफ इसका जो चार्जिंग पॉइंट रहता है यूएसबी सी वाला। और उसके बाद ये जो कैप है इसको मैं ओपन करता हूँ तो earbuds हैं, ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो earbuds हैं यहाँ पर ये हाफ इन ईयर टाइप के डिज़ाइन के साथ आते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर इसकी अगर मैं कैप की क्वालिटी की बात करूँ तो कैप की क्वालिटी काफ़ी सही है। और ओवरऑल आप इसको एक हाथ से आराम से खोल सकते हो। मैग्नेट में बोलूँगा कि यहाँ पर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है कैप का, लेकिन फिर भी जो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी वगैरह डिज़ाइन है वो काफ़ी सही है। तो एक बार मैं इसके जो earbuds हैं इनको भी मैं केस से बाहर निकाल लेता हूँ। तो earbuds का डिज़ाइन है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। जैसे मैंने बताया था आपको यहाँ पर हाफ इन ईयर टाइप का जो डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो जो लोग इन ईयर टाइप का डिज़ाइन प्रेफर नहीं करते हैं, कई लोगों को प्रॉब्लम होती है इन ईयर टाइप के डिज़ाइन से, तो उन लोगों को ये जो हाफ इन ईयर टाइप वाला डिज़ाइन वाले earbuds रहते हैं काफ़ी पसंद आते हैं। और इनकी भी बिल्ड क्वालिटी मैं बोलूँगा कि यहाँ पर काफ़ी सही है, काफ़ी लाइट वेट भी है। पर ईयरबड आपको सिर्फ थ्री ग्राम का मिलता है, तो काफ़ी अच्छे से और काफ़ी लॉन्ग आवर्स तक आप इसको पहन सकते हो। और अगर मैं यहाँ पर इसके ओवरव्यू की बात करूँ तो ये जो earbuds हैं इसमें आपको ऊपर की तरफ noise की ब्रांडिंग मिलती है और यही एरिया आपका टच सेंसिटिव एरिया है, तो जितने भी फंक्शंस वगैरह रहेंगे टच के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हो। और उसके अलावा यहाँ पर लेफ्ट राइट की मार्किंग है अंदर की तरफ और नीचे की तरफ इसके चार्जिंग पॉइंट रहते हैं। उसके अलावा ब्लैक वाले को भी ओपन करके दिखाता हूँ और इसके जो earbuds हैं जैसा आप देख सकते हो ब्लैक में कुछ इस तरह से दिखेंगे और यहाँ पर भी आपको मैट टाइप की फिनिशिंग मिलती है। और उसके बाद यहाँ पर जो कौन सा कलर था ये मिड नाइट ब्लू, और मिड नाइट ब्लू जो कलर है ये कुछ इस तरह से है और नेवी ब्लू टाइप का कलर है। और वाइट कलर में ऑब्वियसली ये कुछ क्लीन टाइप की लुक आएगी, तो ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलते हैं। और स्पेसिफिकेशन वाइज यहाँ पर आपको थर्टीन एमएम के ड्राइवर्स मिलते हैं, काफ़ी बड़े ड्राइवर हैं। साउंड क्वालिटी कैसी है उसके बारे में थोड़ी देर बात करूंगा, लेकिन जो मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी वो है कि इसमें आपको Bluetooth 5.3 मिलता है और Bluetooth 5.2 मैंने अभी तक देखे थे, लेकिन Bluetooth 5.3 पहले earbuds में यूज़ कर रहा हूँ। इसका मतलब है कनेक्टिविटी वाइज काफ़ी सही रहेंगे, इवन पावर एफिशिएंट रहते हैं। तो एक बार अगर आप इन earbuds को चार्ज करते हो तो कम से कम आपको यहाँ पर ये छः घंटे का प्लेबैक टाइम देता है। लेकिन उसके अलावा ये जो केस में आप इसको दो बार और चार्ज कर सकते हो और टोटल मिला के आपको यहाँ पर एटीन आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलेगा। और केस में ये जो earbuds हैं ये थर्टी मिनट में फुल चार्ज हो जाते हैं और ये जो केस है ये वन पॉइंट फाइव आवर्स में चार्ज होता है और यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है। लेकिन अब जल्दी से मैं इनको अपने फोन के साथ पेयर कर लेता हूँ, इसके जो फीचर्स फंक्शंस वगैरह वो चेक करते हैं और उसके बाद बताऊंगा इनकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो इन earbuds को अपने फोन में अगर आपको पेयर करना है तो यहाँ पर आपको Hyper Sync का सपोर्ट मिलता है, यानी कि जैसे आप ये जो लिड ओपन करोगे तो ये पेयरिंग मोड पर आ जाते हैं। उसके बाद अपने फोन में आपको ब्लूटूथ है उसे इनेबल करना है और यहाँ पर आप देख पाओगे noise buds V S two zero two, आप इस पर टैप करोगे तो ये जो earbuds हैं ये आपके फ़ोन के साथ पेयर हो जाएंगे। तो अब अगर मैं यहाँ पर लिड है इसे क्लोज करता हूँ तो यहाँ पर डिस्कनेक्ट हो गए और काफ़ी जल्दी डिस्कनेक्ट हुए हैं। वापस से लिड ओपन करूँगा तो यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाने चाहिए। तो जैसा आप देख सकते हो कनेक्ट हो गए, लेकिन थोड़ा सा टाइम लिया इन्होंने। तो earbuds हमारे फ़ोन के साथ पेयर हो गए हैं, लेकिन अब एक बार इनकी जो टच की फंक्शनलिटीज़ हैं उसको भी यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो सॉन्ग प्ले पॉज करने के लिए किसी भी ईयरबड पे आपको दो बार टैप करना है तो यहाँ पर सॉन्ग प्ले हो जाता है और वापस से किसी भी ईयरबड पे दो बार टैप करोगे तो सॉन्ग पॉज हो जाएगा। नेक्स्ट सॉन्ग पे जाने के लिए राइट वाले ईयरबड पे आपको थोड़ी देर होल्ड करके रखना है और उसके बाद छोड़ देना है तो नेक्स्ट सॉन्ग पे चला जाएगा। प्रीवियस सॉन्ग पे जाने के लिए लेफ्ट वाले ईयरबड पे आपको थोड़ी देर होल्ड करके रखना है और छोड़ देना है तो प्रीवियस सॉन्ग पे आ जाता है। उसके अलावा वॉल्यूम घटाने बढ़ाने के लिए आपको सिंगल टैप करना है राइट वाले ईयरबड पे, तो यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज होता है और डिक्रीज करने के लिए लेफ्ट वाले ईयरबड पे आपको सिंगल सिंगल टैप करना है तो वॉल्यूम डिक्रीज होता है। और उसके बाद यहाँ पर गूगल असिस्टेंट सीरी एक्सेस करने के लिए आ, किसी भी ईयरबड पे आपको तीन बार टैप करना है, जो भी आप यूज़ करते हो गूगल असिस्टेंट सीरी वो यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हो, जैसा आप देख सकते हो। तो ये तो बात हुई इनकी टच फंक्शनलिटीज़ के बारे में, जो कि काफ़ी सही है, काफ़ी प्रिसाइज भी है और काफ़ी अच्छे से काम कर रही है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। आ, लेकिन इनकी साउंड क्वालिटी के बारे में बात करने से पहले आ, सबसे पहले बात करूंगा इनके जो कंफर्ट लेवल की। तो ये जो earbuds हैं इसमें आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो मिलता है हाफ इन ईयर टाइप वाला, और बहुत सारे लोग इस तरह का डिज़ाइन भी प्रेफर करते हैं। मैं पर्सनली इन ईयर टाइप का डिज़ाइन ज़्यादा प्रेफर करता हूँ क्योंकि वहाँ पर जो आइसोलेशन रहती है काफ़ी बढ़िया रहती है, साउंड क्वालिटी भी मुझे थोड़ी सी उसमें बेटर लगती है। बट इस तरह के जो earbuds हैं उन लोगों को काफ़ी सही रहते हैं जो थोड़ा सा इरिटेटिंग लगते हैं जिनको इन ईयर टाइप के डिज़ाइन। और यहाँ पर आप इसको अगर इस तरह से पहनते हो तो जैसा आप देखते हो काफ़ी अच्छे से फिट हो जाते हैं। लेकिन मुझे पर्सनली इस तरह का डिज़ाइन पसंद नहीं है क्योंकि ऐसे ही लगता है कि यहाँ पर ये कानों से बाहर निकल के गिर जाएंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको जो हेड शेक वगैरह करके दिखा देता हूँ और ये वैसे कहीं जाने वाले नहीं हैं। तो फिट वाइज मैं बोलूँगा कि यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, कानों में से ये बाहर नहीं निकलेंगे। आ, लेकिन आ, अगर आपको थोड़ी सी आइसोलेशन वगैरह चाहिए जैसे पैसिव नॉइस कैंसिलेशन, तो इस तरह के हाफ इन ईयर टाइप के डिज़ाइन के साथ वो आपको डेफिनेटली नहीं मिल सकती। आ, लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इनकी साउंड क्वालिटी की, तो इनकी जो साउंड क्वालिटी है, जैसे इसमें यहाँ पर आपको थर्टीन एम एम का ड्राइवर मिलता है, तो उस हिसाब से यहाँ पर मैं बोलूँगा कि मुझे थोड़ी सी एवरेज टाइप की लगी है क्योंकि थर्टीन एम एम का काफ़ी बड़ा ड्राइवर है, तो काफ़ी अच्छा खासा बेस यहाँ पर आपको मिलना चाहिए था, लेकिन एक चीज़ है कि जो हाफ इन ईयर टाइप के डिज़ाइन रहते हैं उनमें आपको जो बेस का लेवल डेफिनेटली वैसे भी थोड़ा सा कम मिलता है, और क्योंकि जैसे मैंने बताया भाई थोड़ी आइसोलेशन कम होती है, और इन ईयर टाइप के डिज़ाइन में आपको जो बेस मिलता है वो काफ़ी अच्छा खासा मिलता है, लेकिन ऐसा जो हाफ इन ईयर टाइप के डिज़ाइन में नहीं देखने को मिलेगा। और उसके बाद यहाँ पर जो मिड फ्रिक्वेंसीज हैं वो मैं बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक ठाक है, और जो लो फ्रिक्वेंसीज हैं वो मैं बोलूँगा कि थोड़ी सी यहाँ पर मुझे कम लगी है। यहाँ पर जो साउंड सेपरेशन है वो इतना अच्छा नहीं है, और ओवरऑल मैं बोलूँगा कि यहाँ पर एक तरह से average sounding true wireless earphones है। लेकिन इन earbuds में आपको जो वॉल्यूम का लेवल मिलता है वो बहुत ज़्यादा हाई मिलता है, बहुत ज़्यादा लाउड भी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हाफ इन ईयर टाइप के डिज़ाइन है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा ऐसे नॉइजी इन्वायरमेंट में हो तो जो बाहर की साउंड वगैरह आ जाती है, तो थोड़ा सा वो एक चीज़ है कि आइसोलेशन वगैरह नहीं मिलेगी आपको, तो लाउड है, लेकिन यहाँ पर जो साउंड क्वालिटी है मैं बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ऐसे रिच या फिर क्वालिटी आपको जो म्यूजिक एक्सपीरियंस नहीं होगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ इन earbuds की कॉल क्वालिटी की, तो कॉलिंग के टाइम पर यहाँ पर जो काफ़ी अच्छे से आप कॉल वगैरह ले सकते हो, लेकिन अगर मैं माइक की क्वालिटी की बात करूँ तो वो मैं आपको सुना देता हूँ। तो अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो मेरे इस कॉलर माइक से सुन रहे हो, जैसा आप सुन सकते हो, लेकिन अब मैं इसका जो माइक है उसे स्विच कर देता हूँ।
तो अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो सुन रहे हो यहाँ पर noise buds V S two zero two के माइक से। और माइक की क्वालिटी यहाँ पर वैसे तो ट्रू वायरलेस earphones में मुंह के काफ़ी दूर जो माइक रहता है, और इसके लिए मैं यहाँ पर नेक बैंड या फिर जो वायर वाले earbuds रहते हैं या फिर earphones रहते हैं उनको मैं प्रेफर करता हूँ। लेकिन फिर भी यहाँ पर अगर आप कॉलिंग वगैरह लेना चाहते हो तो आप इससे ले सकते हो। माइक की क्वालिटी आपको कैसी लग रही है वो आप मुझे कमेंट करके बताओ।
तो दोस्तों ओवरऑल ये तो है noise buds V S two zero two, और जैसे मैंने बताया भाई इसका प्राइस है बारह सौ रुपये, और उसके हिसाब से यहाँ पर काफ़ी अच्छे खासे डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी मुझे लगी, काफ़ी प्रीमियम से लगते हैं, ऐसा लगता नहीं है कि बारह सौ रुपये के ट्रू वायरलेस earphones हैं, और काफ़ी लाइट वेट भी हैं, तो काफ़ी लॉन्ग आवर्स तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन जैसे मैंने बताया इसमें आपको थर्टीन एम का ड्राइवर मिलता है, और उस हिसाब से यहाँ पर इसकी साउंड क्वालिटी मुझे थोड़ी सी एवरेज लगी है। बाकी आपको इसमें Hyper Sync का सपोर्ट मिलता है, हाइपर चार्ज का भी सपोर्ट मिलता है, यानी फास्ट चार्जिंग है। तो अगर आप कोई कैजुअल म्यूजिक लिसनिंग के हिसाब से कोई ट्रू वायरलेस earphones ले रहे हो तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो। तो आपको कैसे लगे ये noise buds V S two zero two, ये आप मुझे कॉमेंट करके बताओ। और जैसे मैंने बताया था मेरे पास कुछ अलग अलग कलर्स हैं, तो इनमें से कौन सा कलर आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता दो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं aman आपको मिलूंगा अगली बार।